मैं शब्षादा शैन जो मारी डिस्टिक चेर्मेन राम्मन की बनी उनको मवारबाद देता हूँ और वाइस चेर्मेन हमारी राबिया बेक जो बनाल कॉंचोनजी से बनी मैं उनको भी मवारब देता हूँ कि राम्मन डिस्टिक डेवलेमेंट आज कंप्लीट हुई है। वैसे ही मैं उनको बताना चाहता हूँ कि जैसे अभी डीडीसी के चेर्मेन बना वैसे हम कठे होके सब राम्मन डिस्टिक में कठे होके काम करेंगे। जैसे आपको पता है कि जैसे तेरा तारीक को जो वाइस चेर्मेन के केंड़ेट थे वो कांगर से थे अभी आज की जो वोटिंग होई वो वाइस चेर्मेन इनके इंडिपेंडन में थे वैसे ही जो पार्टी है इसका कोई विकार नहीं है कि किसी को वाइस चेर्मेन बना देत पता होगा कि प्रोटोकाल जैसे ही बनेगा, कैसे प्रोटोकाल हमारे डीडीची का होगा, वैसे ही हम जहां पर अपने कॉंशुएंसी से अपनी जो भी सकीमें सेंटर की लागू करेंगे, और सेंटर से बड़े बड़े प्राजक्त लेयाँगे, और अपने डिस्टीक में हम ि हमेशा कहते हैं कि सब का साथ सब का विकास करेंगे और वैसलिक ही हम आप अपने with सब्सक्राइब करेंगे तॉ आप को पता कि Center में हमारे साथ कंवारी बिजीप MORAL की सरकार रहा हैं वैसलिक हैं अगर हमारी सेंटर की स्कीमें लागू नहीं करने देंगे यहांपर हमारे बहुत बहुत हो स्ट्राइब होगी हम इसान करेंगे संटर तक के बात हो चाहेंगे कि हमारी डिस्टिक में करफशन पहले से बहुत कम होगी को कोईशिच करेंगे करफशन फ्री कर देंगे डिस्टिक माने ता मने जब 335 से हटानी था जम्मु किश्मीर ने लग गग 60,000 युवा मरे उसमें हिंदू भी थे मुस्लिम भी थे सारे मरे इसलिए हम चा कि हमेशा ही एन्सी, पीटीप, कांग्रस हमेशा ही जब इलक्षन होते 375 से की बात करते हैं मगर एक ही इनका फार्मूला सिर्फ है कि एलक्षन लोगों को बेग उप कैसा बनाया जाता है वैसे ही हर एलक्षन में बात करेंगे 375 से को मतलब इम्पलिमेंट लाने के लिए द